ये BSc BCom part one 2023-27 का रजिस्ट्रेशन आज से यहाँ पे शुरू हो चुका है। छात्र जो है 11 जुलाई से अपने अपने यूनिवर्सिटी में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। पूरी जानकारी यहाँ पे देखिएगा कि पहले सेमेस्टर का आज से आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे शुरू हो चुका है। बिना रजिस्ट्रेशन पहले सेमेस्टर की परीक्षा नहीं दे पाएंगे। तो पूरी जानकारी देखें कैसे आपको कॉलेज में रजिस्ट्रेशन कराना है, कैसे आपको ऑनलाइन करना है, रजिस्ट्रेशन कराने के बाद स्लिप कैसे कॉलेज में जाकर जमा करना है, सब कुछ जानेंगे। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, क्योंकि अंतिम तिथि के बाद जो है दोबारा रजिस्ट्रेशन का मौका यहाँ पे यूनिवर्सिटी के द्वारा नहीं दिया जाएगा। तो पूरी जानकारी देखिएगा कि किस यूनिवर्सिटी में कब से आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे करवाना है। और ये पहले सेमेस्टर का रजिस्ट्रेशन है, क्योंकि आपको पता है कि जो नया जो आपका एडमिशन हो रहा है वो आपका छः सेमेस्टर और आठ सेमेस्टर का हो रहा है, तीन साल और चार साल का। तो यहाँ पे क्या आपको पता है कि ये जो एडमिशन हो रहा है दो हज़ार तेईस सत्ताईस का, इसमें आपका सेमेस्टर वाइज आपका एग्जाम लिया जाएगा, हर छः महीने पे आपका एग्जाम होगा। तो पहले सेमेस्टर का रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे शुरू कर दिया है, क्योंकि आपके छः महीने बाद डायरेक्ट यहाँ पे एग्जाम लिया जाएगा। तो जो छात्र रजिस्ट्रेशन कराएंगे वही यहाँ पे एग्जाम दे पाएंगे, नहीं तो आपका जो है एक साल बर्बाद हो जाएगा। यानी पहला सेमेस्टर बर्बाद तो दूसरा सेमेस्टर भी आपका बर्बाद हो जाएगा। तो अंतिम तिथि से पहले जो है हर हाल में आपको रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे करवा लेना है। तो बिल्कुल पूरी वीडियो देखिएगा कैसे आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, क्या प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन का, क्योंकि सब कुछ बदल दिया है। पहले रजिस्ट्रेशन जो होता था उस तरीके से रजिस्ट्रेशन अब नहीं होता है। पहले एग्जाम के कुछ दिन के पहले होता था, लेकिन अब देखिए एडमिशन के साथ साथ रजिस्ट्रेशन यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। तो आइए देखते हैं कैसे आपको रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कराना है एडमिशन के साथ साथ। यहाँ पे देखिएगा रजिस्ट्रेशन का आपको दो दो नोटिस मिलेगा। पहले नोटिस में जो है वो आपका जो डेट था वो आपका शुरू किया गया था, और फिर से यहाँ पे डेट बढ़ाकर आज से फिर से रजिस्ट्रेशन यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। तो यहाँ पे देखिएगा नोटिस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जब यहाँ पे नोटिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको मैं डाउनलोड करके आपको बता रहा हूँ कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो कब से कब तक यहाँ पे शुरू किया गया है। तो देखिए जो भी छात्र जो है दो हज़ार तेईस सत्ताईस में नामांकन लिए हैं या नामांकन लेने वाले हैं, सभी को सूचित किया जाता है कि आपका छात्र का रजिस्ट्रेशन जो है ऑनलाइन जमा करने की तिथि आठ जुलाई तक थी, अब उसे बढ़ाकर पंद्रह जुलाई तक कर दिया गया है कि आप जो है पंद्रह जुलाई तक आप रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे करवा सकते हैं। पंद्रह जुलाई के बाद अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन का दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा। टोटल फी जो है वो आपका छः सौ रुपया लग रहा है। तो पूरी प्रोसेस देखेंगे कैसे आपको रजिस्ट्रेशन कराना है और सभी यूनिवर्सिटी का क्या-क्या अपडेट जो है वो यहाँ पे जारी किया गया है रजिस्ट्रेशन को लेकर। तो इसके लिए मैं सीधे आपको बिहार हेल्प डॉट इन पे लेकर आ गया हूँ। अब यहाँ से थोड़ा सा भी आपको मिस नहीं करना है। देखिएगा अलग अलग यूनिवर्सिटी में आपको जो है रजिस्ट्रेशन जो है अब वो अपने अपने यूनिवर्सिटी में करवाना है और सभी का अपडेट जो है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो सबसे पहले देखेंगे, आपको सबसे पहले मिलेगा patliputra university में रजिस्ट्रेशन जो है वो आपका यहाँ पे शुरू कर दिया गया है और यहाँ पे डेट जो है वो भी यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। तो सीख ठीक है, सीधे मैं आपको ऑफिशियल अपडेट पे लेकर चलूँगा जो कि पहले 8 जुलाई का था और उसे यहाँ पे किस तरीके से बढ़ाया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा। पूरी वीडियो ध्यान से देखिए कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, सब कुछ यहाँ पे जानेंगे। देखिएगा यहाँ पे नीचे की ओर जाइएगा तो जो मैंने अभी नोटिस दिखाया वही नोटिस आपको यहाँ से आपको जो है वो यहाँ पे डाउनलोड करना होगा। देखिएगा तीन नोटिस आपको ऊपर में सबसे पहले मिलेगा। पहला मिलेगा स्पॉट एडमिशन का, उसके बाद रजिस्ट्रेशन का, और उसके बाद रजिस्ट्रेशन का जो डेट बढ़ा है उसका मिलेगा। ठीक है, तो जो स्पॉट एडमिशन करवा रहे हैं वो भी आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, ठीक है, लेकिन उनका डेट अलग से जारी होगा। लेकिन अभी जो है जो नॉर्मल एडमिशन कराए हैं पहली मेरिट लिस्ट या सेकेंड या थर्ड मेरिट लिस्ट का, ठीक है, तीनों में से कोई भी एडमिशन कराया है उनका रजिस्ट्रेशन जो है वो शुरू कर दिया गया है। स्पॉट राउंड वाले का एडमिशन रजिस्ट्रेशन जो है वो बाद में यहाँ पे शुरू किया जाएगा। ठीक है, तो यही नोटिस पे आपको नोटिस क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पे पहले ही डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ पे आपका इस तरीके का नोटिस जो है वो यहाँ पे खुल जाएगा। ठीक है, यही नोटिस में आपको साफ साफ मेंशन किया गया है कि छः सौ रुपया जो है वो आपको लगेगा। पंद्रह जुलाई तक जो है वो आपको हर हाल में रजिस्ट्रेशन कराना है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन के लिए आपको करना क्या है, तो आप सबसे पहले रजिस्ट्रेशन के लिए आपको ऑनलाइन पेमेंट करवाना है छः सौ रुपया का। ठीक है, देखिए इसके लिए आपको दिशा निर्देश जो है वो जारी किया गया है। छः सौ रुपया का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद, पेमेंट करने के बाद आपको रिसिप्ट जो है, जिस तरीके से एडमिशन लेने के टाइम पेमेंट करने के बाद रिसिप्ट कॉलेज लेकर जाते थे, उसी तरीके से रिसिप्ट कॉलेज लेकर जाना है। जाने के बाद जो है आपको माइग्रेशन भी आपको अपलोड कर देना है पेमेंट करने के टाइम ही, या सीएलसी। ठीक है, उसके उपरांत जो है सूचीकरण फॉर्म को सबमिट करने के बाद शुल्क जमा कर देंगे और उसका प्रिंट आउट निकाल कर अपने महाविद्यालय में अपने इच्छा अनुसार विषय, अब यहीं पे जो परीक्षा आपको देना है, क्योंकि आप एग्ज़ाम देंगे पहले सेमेस्टर का, तो जो एग्ज़ाम में आपको जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पे आपको अपनी इच्छा अनुसार विषय, माइनर कोर्स, ठीक है, यानी कि टोटल आपका सब्सिडरी कौन सा है, स्किल इन्हांसमेंट कौन सा है, वैल्यू एडेड कौन सा है, ये सभी विषयों का चयन करेंगे। उसके बाद जो है प्रिंट आउट पर अपना हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है, तथा विभागाध्यक्ष से हस्ताक्षर कराने के उपरांत उसकी एक फोटोकॉपी वहां जमा करेंगे और एक फोटोकॉपी अपने पास रखेंगे। जब पेमेंट करेंगे ऑनलाइन तो वहां पे स्लिप मिलेगा, जहां पे आपको ये सब फिल करने का ऑप्शन वहां पे रहेगा। फिल करने के बाद उसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, नीचे भी अपना सिग्नेचर कर लीजिएगा और उसके बाद जो आपके विभाग के अध्यक्ष हैं वहां आपको जमा करना है। एक कॉपी उनके पास रखना है और एक कॉपी अपने पास रखना है। महाविद्यालय इसके बाद वैलिडेट करेंगे और जो छात्र रजिस्ट्रेशन करवाएंगे उनका ही पहले सेमेस्टर का आपका एग्जाम जो है वो आपका लिया जाएगा, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम होगा छः महीने एडमिशन के बाद। जुलाई से आपका सेशन जो है यहाँ पे शुरू करने की बात है, तो सेशन थोड़ा लेट हो गया है, तो आपका जुलाई के लास्ट तक सेशन शुरू होगा, तो वहाँ से छः महीने अगर आप जोड़ लेते हैं तो यानी कि मान के चलते हैं कि जनवरी लास्ट तक आपका पहले सेमेस्टर का एग्जाम जो है वो यहाँ पे यूनिवर्सिटी के द्वारा शुरू कर दिया जाएगा। तो सभी यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग यहाँ पे आपका डेट जो है वो यहाँ पे जारी किया गया है। पहले जो है यहाँ पे देख लीजिएगा patliputra university में जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। याद रखिएगा जब रजिस्ट्रेशन आप करा रहे हैं तो वहाँ पे जो कोर्स आप चयन कर लेंगे, जो आपका स्ट्रीम होगा वो एक बार अगर रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपका कोई भी स्ट्रीम चेंज नहीं होगा, ना ही सब्जेक्ट आप बदल सकते हैं। तो सब्जेक्ट चयन में बिल्कुल ध्यान से आप लोग करना है, नहीं तो रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपका वही एग्जाम होगा जो रजिस्ट्रेशन आप फॉर्म फिल किए होंगे, वही आपका एडमिट कार्ड के रूप में आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत फास्ट प्रक्रिया हो रही है, एडमिशन के साथ साथ रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया गया है। तो बिल्कुल बहुत सारे छात्र टेंशन में हैं कि रजिस्ट्रेशन एग्जाम के समय होता है, अभी नहीं होगा तो उनका एग्जाम छूट जाएगा। सभी तक शेयर कीजिए, है ना। एडमिशन के बाद जो है आपका रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया गया है। अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं लेते तो 15 जुलाई के बाद जो है आप, आपको कॉलेज भाग दौड़ करना पड़ जाएगा और बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो शेयर कर दीजिएगा सभी को। और आगे देख लीजिए यहाँ बाकी यूनिवर्सिटी भी जो है एडमिशन के साथ साथ रजिस्ट्रेशन भी ले रही है। जैसे बात कर ले अगर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में, तो भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी की बात करें तो इसी तरीके से आपने देखा होगा कि वहाँ भी रजिस्ट्रेशन जो है एक ही साथ पैसा ले लिया गया है ना, एडमिशन के साथ साथ रजिस्ट्रेशन भी। बाकी अन्य यूनिवर्सिटी भी जो है इस तरीके से कर रही है। तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है, कि आप किस यूनिवर्सिटी से हैं और किस यूनिवर्सिटी में आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है और किस यूनिवर्सिटी में अभी 2023-27 का रजिस्ट्रेशन आपका नहीं हुआ है। जो भी आपको अपडेट चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा, आपको नेक्स्ट वीडियो में से जरूर शामिल करने की कोशिश करेंगे। जो भी अपडेट आती है इस चैनल पे आपको मिलती रहती है। और Whatsapp Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, क्योंकि पहले सेमेस्टर का जो भी आपका पैटर्न होगा उसमें जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो आपको Whatsapp Group में मिलेंगे, इसलिए आपको Whatsapp Group और ख़ास करके अगर आप Whatsapp Group ज्वाइन नहीं करना नहीं चाहें तो आप Telegram Group ज्वाइन करें, जो कि सबसे सेफ होगा। अगर आप बाद में भी ज्वाइन करेंगे तो पहले का मटेरियल आपको टेलीग्राम में मिल जाता है। जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thanks for watching this video.